हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Vishal. तो दोस्तों, जैसा कि आप लोगों ने थंबनेल देखा होगा, तो आज के इस वीडियो में मैं आपको नए pamban bridge के बारे में पूरी इन्फॉर्मेशन देने जा रहा हूं। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। कोविड लॉकडाउन के बाद pamban bridge का काम एक बार फिर से तेज हो गया है। माना जा रहा है कि यह ब्रिज अगले दो साल में बनकर तैयार हो जाएगा। नया pamban bridge समुंदर में रेलवे का पहला वर्टिकल ब्रिज होगा, यानी जहाज़ों के एक पार से दूसरे पार जाने के लिए यह ब्रिज ऊपर की तरफ उठ जाएगा। इस ब्रिज के बन जाने से राम भक्तों को rameshwaram तक पहुंचने में ज़्यादा सहूलियत होगी। pamban bridge का निर्माण करीब ढाई सौ करोड़ रुपए की लागत से हो रहा है। इसके लिए आधारशिला मार्च 2019 में रखी गई थी, लेकिन कोरोना और लॉकडाउन की वजह से ब्रिज बनाने का काम भी प्रभावित हुआ है। pamban bridge बनाने की जिम्मेदारी रेल विकास निगम लिमिटेड को दी गई थी। और अब इस नए pamban bridge की खूबियों के बारे में जानते हैं। rameshwaram को भारत की मुख्य भूमि से जोड़ने के लिए रेलवे नए पुल का निर्माण करने जा रहा है, जो 106 साल पुराने मौजूदा पंबन पुल की जगह लेगा। नए पुल को इस तकनीक से बनाया जाएगा कि उसका एक हिस्सा बीच से लिफ्ट की भांति ऊपर उठ जाए और जहाज़ों के आने जाने के लिए रास्ता दे सके। इसे वर्टिकल लिफ्ट ब्रिज कहते हैं। यह भारत का पहला वर्टिकल लिफ्ट ब्रिज होगा। जहाज़ों के गुजर जाने के बाद पुल का वह हिस्सा फिर से अपनी जगह पर आ जाएगा और ट्रेनें वहां से गुजर सकेंगी। इस नए pamban bridge को दुनिया के सबसे आधुनिक तकनीक से बनाया जा रहा है। इसमें जहाज़ों को पार करने के लिए पहली बार वर्टिकल लिफ्ट स्पैन को लगाया जाएगा। साथ ही इसमें भविष्य के लिए दो रेल लाइन और electrification को ध्यान में रखा जा रहा है। इस नए ब्रिज को पुराने ब्रिज से तीन मीटर ज़्यादा ऊंचाई पर बनाया जा रहा है, ताकि हाई टाइड के समय इस पर पानी ना आ सके। इस ब्रिज पर स्टेनलेस स्टील की पटरियां भी बिछाई जाएंगी, जो भारत में पहली बार होगा। rameshwaram जाने वाले श्रद्धालुओं को इससे बहुत फ़ायदा होगा। पंबन का नया ब्रिज करीब दो किलोमीटर लंबा होगा। यह पुल मंडपम से समुंदर के बीच मौजूद rameshwaram तक बनाया जाएगा। मंडपम भारतीय प्रायद्वीप में ज़मीनी सीमा में रेलवे का अंतिम स्टेशन है, जबकि rameshwaram मन्नार की खाड़ी में मौजूद है। इस पुल के बन जाने से यहाँ ट्रेनों को ज़्यादा स्पीड से चलाया जा सकेगा। साथ ही इससे मालगाड़ी की भी क्षमता बढ़ जाएगी। इससे सबसे खास बात यह है कि नए पुल से एक बार में बड़ी संख्या में श्रद्धालु rameshwaram तक जा सकेंगे। आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करें और अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। जय हिंद।